Hello friends, Competition Community के CG S I prelims programme में आप सभी का स्वागत है और मैं हूं Hemant Pradhan. आइए फ्रेंड्स, आज हम देखते हैं केमिस्ट्री के हमारे लेक्चर नंबर टू को, जिसमें कि si एग्जाम को टारगेट करते हुए कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न हैं। तो देखते हैं पहला नंबर, क्वेश्चन नंबर वन देखते हैं। यहाँ पे रेडियोधर्मिता की खोज किसने की थी, है ना। Options are Rutherford, Henri Becquerel, Roentgen and Einstein. तो यहाँ पे इसको अगर आप सॉल्व करना चाहें तो क्या क्या है, देखिए रदरफोर्ड साहब, रदरफोर्ड साहब का इसमें कोई योगदान नहीं है रेडियोधर्मिता के लिए, वो तो न्यूक्लियस वगैरह की खोज किए थे। हेनरी बेकरल साहब ने रेडियो एक्टिविटी की खोज की थी, तो इसलिए इसका उत्तर क्या हो जाएगा, B is the right answer. ठीक, और यहाँ पे रोंटजन ने एक्स किरण की खोज की थी और आइंस्टीन साहब के तो बहुत अलग-अलग योगदान हैं, आप सभी को पता है। आइंस्टीन ने E equal to M C square वाला एक महत्वपूर्ण फॉर्मूला दिया था, ऊर्जा का संबंध बताया था। ठीक है, अब यहाँ पे इसका आंसर क्या हो जाएगा, बी हो जाएगा। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था। परमाणु बम का आविष्कार किसने किया था, अगर यहाँ पे देखा जाए तो ऑप्शंस आर मैडम क्यूरी, नहीं मैडम क्यूरी ने क्या है कि हेनरी बेकरल साहब ने रेडियो एक्टिविटी का डिस्कवर किया था, उसके आगे की खोज वगैरह सब किसने की थी, मैडम क्यूरी ने किया था। ठीक है, तो ये है, ये जो है उनके हस्बैंड, ये भी उनका उसमें योगदान है। ऑटो हॉर्न साहब का क्या है, इनको कहा जाता है कि एटम बम के जो फादर हैं या डिस्कवर उन्होंने किया था, है ना, ऑटो हॉर्न। ठीक है, ये बहुत जल्दी, बहुत पहले नहीं हुआ है, 1940 के डिकेड में इसकी खोज हुई है। ठीक है, या डिस्कवर किया गया है। एल्बर्ट आइंस्टीन भी इसका आंसर गलत है, तो परमाणु बम का आविष्कार C is the right answer. Clear हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि परमाणु शक्ति संयंत्र किस सिद्धांत पर कार्य करता है? Nuclear power plant. Nuclear power plant को हम क्या कह सकते हैं, न्यूक्लियर रिएक्टर कह सकते हैं। तो न्यूक्लियर रिएक्टर बेसिकली हमको पता है कि ये फीजन पर आधारित होते हैं, न्यूक्लियर फीजन यानी कि कहा जाए कि नाभिकीय विखंडन। ऑप्शन है क्या देखते हैं, option A is the right answer, है ना। तो नाभिकीय विखंडन पर आधारित क्या है, न्यूक्लियर रिएक्टर बनाए जाते हैं। एटम बम भी इसी के आधार पर बनाए जाते हैं, लेकिन नाभिकीय संलयन से हाइड्रोजन बम बनाया जाता है। आपको अगर पूछा जाए कि नाभिकीय संलयन और विखंडन में यानी कि फ्यूजन और फीजन में कौन ज़्यादा पावरफुल, सबसे ज़्यादा energy प्रोड्यूस करता है, तो याद रखना संलयन में ऊर्जा ज़्यादा निकलती है देन विखंडन, यानी fusion is more powerful than fission. ठीक है, क्लियर हो गया। तो इसका उत्तर तो न्यूक्लियर रिएक्टर है, तो A is the right answer.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, शुद्ध जल का पीएच कितना होता है? पीएच स्केल पता है, सोरेनसन नाम के एक साइंटिस्ट ने डिस्कवर किया था, और जिसमें कि हमको पता है कि शून्य से लेके चौदह तक इसके रीडिंग्स होते हैं, जिसमें हाइड्रोजन आयन की कंसंट्रेशन के आधार पर अगर ये सेवन है तो उदासीन माना जाता है, सेवन से नीचे है तो एसिडिक, सेवन से ज़्यादा है तो बेसिक माना जाता है, क्षारीय माना जाता है। तो शुद्ध जल का जो पीएच होता है ज़ीरो होता है क्या? नहीं, इतना एसिडिक तो होता ही नहीं बिल्कुल, ये भी एसिडिक भी नहीं होता, बेसिक भी नहीं होता। ये आंसर क्या है? सी, है ना, उदासीन होता है। C is the right answer. Clear हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए यहाँ पे, इनमें से कौन सा ईंधन, कौन सा ईंधन तत्व नहीं है, है ना, ईंधन तत्व नहीं है, यानी कि फ्यूल एलिमेंट नहीं है कहा गया है। तो देखते हैं यूरेनियम, अब तो ये रेडियो एक्टिव एलिमेंट है तो यहाँ से energy तो निकल ही जाएगी न्यूक्लियर रिएक्टर के थ्रू। थोरियम है, इससे भी energy निकल जाएगी, रेडियम है, इससे भी energy निकल जाएगी, क्योंकि ये तीनों के तीनों क्या हैं, रेडियो सक्रिय तत्व हैं। अब यहाँ पे देखते हैं क्या है, हीलियम, ये तो बेचारा क्या है, अक्रिय तत्व है, है ना, अक्रिय तत्व है तो ये ईंधन के रूप में यूज होता ही नहीं है, है ना, गुब्बारों में भरा जाता है हाइड्रोजन और हीलियम का मिश्रण रूप, ठीक है। तो यहाँ पे याद रखना ये क्या है, डी इसका सही उत्तर है, ठीक। सिक्स क्वेश्चन, निम्न से कौन सी मिश्र धातु नहीं है? मिश्र धातु यानी एलॉयस, है ना, एलॉयस जानते हैं कि आ, दो या दो से अधिक प्रकार की धातुओं के मिश्रण से हम एलॉयस या मिश्र धातु बनाते हैं। मोर देन टू और आ, जो है टू और more than two metals makes form the alloys. तो यहाँ पे देखते क्या है, स्टील, स्टील में आपको पता है आयरन के साथ हम कार्बन मिला देते हैं, ठीक है, और स्टेनलेस स्टील बनाना है, स्टेनलेस स्टील बनाना है तो उसमें निकल और क्रोमियम भी मिला देते हैं, तो ये बनता है। तो स्टील तो गलत उत्तर है, है ना, क्योंकि वो मिश्र धातु है। पीतल, ब्रास और यहाँ पे ब्रॉन्ज दिया हुआ है, तो पीतल और ये ब्रॉन्ज को कहा जाता है कांसा। तो देने देखना दोनों में क्या है, कॉपर कॉमन होता है, और पीतल में क्या होता है, कॉपर प्लस जिंक होता है, और ब्रॉन्ज यानी कि कांसा में क्या होता है, कॉपर प्लस टिन होता है, ठीक है। कैसे याद रखना है, कॉपर का कॉपर कॉमन, और उसमें ये लास्ट के कीवर्ड को देखना है, अगर एस एस है मतलब ब्रास है तो उसका अपोजिट लेना है तो जेड एन है, और जेड ई यहाँ पे ब्रॉन्ज में जेड कीवर्ड है तो जेड है तो उसका अपोजिट क्या लेना है, एस एस लेना है। तो इस प्रकार आप याद रखेंगे, ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है, पूछा जाता रहेगा भी क्योंकि कंफ्यूजिंग है ये, ठीक। तो इसलिए इसे याद रखिएगा। दोनों को जोड़ देते हैं तो क्या बनता है, कॉपर प्लस आ, कहना चाहिए जिंक प्लस टिन मिलती क्या बनता है, ये बनता है आपका गन मेटल बनता है, ठीक। खैर तो यहाँ पे ये भी गलत उत्तर है, ये भी गलत उत्तर है। हमको पूछा है मिश्र धातु नहीं है तो कॉपर क्या है, प्योर है, तो कॉपर क्या है यहाँ पे उसका उत्तर है, ठीक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं यहाँ पे कि जंग रहित लोहा बनाने में प्रयुक्त महत्वपूर्ण धातु है, ठीक है। जंग रहित बनाया जाए तो सबसे पहले हम देखते हैं कार्बन प्लस अगर इसमें आ, मतलब आयरन प्लस कार्बन डालते हैं तो स्टील जरूर बनता है, लेकिन वो बहुत अच्छी क्वालिटी की स्टील नहीं बनती, उसमें जंग लग सकती है। तो यहाँ पे जंग रहित कहा गया है। तो उसके बाद अगर हम इसमें क्रोमियम मिला देते हैं या फिर निकिल मिला देते हैं तो इसके बाद ये जंग रहित बनता है। तो यहाँ पे ऑप्शन क्या दिया हुआ है, क्रोमियम। तो C is the right answer. Clear हो गया? ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में विद्युत का सबसे अच्छा चालक कौन सा है? एल्यूमिनियम, तांबा, चांदी और सोना। तो आपको ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा, कई बार पूछा जा सकता है। इसका आपको क्रम मालूम होना चाहिए। सबसे अच्छा जो चालक है उसे कहा जाता है क्या है? चांदी को कहा जाता है, ठीक। दूसरे में आता है कॉपर, दूसरे में आता है कॉपर, और तीसरे में आता है क्या आता है? एल्यूमिनियम, और चौथे में आता है टंगस्टन। इसलिए देखना कि कॉपर वाइंडिंग, एल्यूमिनियम वाइंडिंग वाले बहुत सारे मोटर मिलेगा, तो हमेशा आपको कॉपर वाइंडिंग प्रायोरिटी देना चाहिए। तो यहाँ पे से चांदी तो महंगा है, इसलिए उसको उस पर आधारित कोई ऐसा मोटर तो होगा नहीं, है ना, या उसमें कम ही एप्लीकेशन होता है उसका। तो आपका कॉपर वाइंडिंग वाले जो हैं जो ज़्यादा अच्छे होते हैं, और उसके बाद क्योंकि इसकी चालकता कंडक्टिविटी ज़्यादा है, एल्यूमिनियम उससे कम है, टंगस्टन उससे कम है, ठीक है। तो यहाँ पे उत्तर क्या हो जाएगा? सबसे अच्छा चालक ऑप्शन देखिए, तो C is the right answer, है ना। चांदी पहला है, फिर एल्यूमिनियम आपका, सॉरी कॉपर दूसरा है, कॉपर दूसरा है, उसके बाद आपका देखते हैं एल्यूमिनियम तीसरा है, है ना, और उसके बाद यहाँ पे टंगस्टन तो है ही नहीं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हाइड्रोजन की खोज किसके द्वारा कही, की गई थी? हाइड्रोजन चार्ल्स कैवेंडिश, प्रिस्टले और बायल। देखिए चार्ल्स का नियम और, और जो है बायल का नियम, ये दोनों नियम जो है बेसिकली थर्मोडायनेमिक्स में सुनने को मिलता है। कैवेंडिश है इसका सही उत्तर, जिन्होंने हाइड्रोजन जैसे तत्व की खोज की। बहुत सारा विवाद भी हुआ था कि हाइड्रोजन को कहाँ रखें, क्या हाइड्रोजन को ग्रुप नंबर वन में रखा जाए या ग्रुप नंबर सत्रह में रखा जाए हेलोजन फैमिली में, क्योंकि कुछ गुण हेलोजन जैसे दिखाता है, कुछ गुण अपने मेटल प्रथम ग्रुप वाले जैसे दिखाता है, ठीक है, इसलिए इसे आवारा तत्व भी कहते हैं। इसकी खोज कौन की, किसने किया था? कैवेंडिश साहब ने किया था। ये सबसे हल्का तत्व है, लाइटेस्ट जो है एलिमेंट है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, सिरके में कौन सा अम्ल होता है? Which acid is in vinegar? Vinegar जो होता है कम से कम कहना चाहिए आठ से दस परसेंट क्या होता है इसमें, आ, कहना चाहिए ये होता है एसिटिक एसिड, है ना, और ये बेसिकली कलरलेस होता है, ट्रांसपेरेंट होता है कह सकते हैं, है ना। तो यहाँ पे एसिटिक एसिड इसका उत्तर है। एस्कॉर्बिक एसिड तो ये तो आपको किसे कहा जाता है, विटामिन सी कह दिया जाता है, है ना। सिट्रिक एसिड भी कह दिया जाता है, है ना। टार्टेरिक एसिड जो है किसमें पाया जाता है, इमली में पाया जाता है। सिट्रिक एसिड नींबू में पाया जाता है, ठीक है, ये बात ध्यान रखना है। तो यहाँ पे उत्तर क्या हो जाएगा, एसिटिक एसिड होगा विनेगर, ठीक, या सिरका।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि प्राकृतिक गैस का मुख्य अवयव है नेचुरल गैस। तो नेचुरल गैस में वैसे तो देखा जाए है ना, मीथेन सबसे प्रमुख रूप से पाई जाती है, तो ऑप्शन यही लिखा दिया जाएगा, लेकिन कुछ कुछ मात्रा में ये भी होती है, इथेन ब्यूटेन वगैरह मिलेगा, लेकिन सबसे मुख्य अवयव कहा गया है, मेन कंपोनेंट कहा गया है, तो यहाँ पे आपको मीथेन गैस को ही प्रायोरिटी में लेना है, ठीक है। बाकी कम परसेंटेज को यहाँ पे आंसर में नहीं लेना है, आया हुआ क्वेश्चन है इसलिए हम इसे आपके लिए लेकर आए हैं, ठीक है। तो A is the right answer. फिर प्रथम विश्व युद्ध में किस एक रासायनिक आयुध के रूप में क्या है, किसे यूज किया गया था, ठीक है, which one was use as a chemical weapon in first world war, ठीक है। फर्स्ट वर्ल्ड वॉर के समय जर्मन सेना ने एक ही गैस यूज किया था, उसका नाम है मस्टर्ड गैस, ये याद रखिएगा, है ना। ये साइनाइड, ये तो टॉक्सिक है, है ना, एस सी एन, है ना, मतलब बदबूदार है कह सकते हो। कार्बन मोनोऑक्साइड ये भी क्या है, टॉक्सिक है, है ना, और भाप अंगार गैस ये नहीं है। मस्टर्ड गैस, तो मस्टर्ड गैस में याद रखना हाई एक प्रकार का हाइड्रोकार्बन ही है, हाइड्रोजन भी होता है, कार्बन भी होता है, है ना, और कहा जाए इसमें सल्फर भी होता है, क्लोरीन भी होता है, इतने चार चीज़ों से मिलके बना होता है, है ना, एक प्रकार का कार्बनिक यौगिक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, ठीक। तो ये क्या है, मस्टर्ड गैस है, इसका उत्तर क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि दूध है, मिल्क क्या है, इमल्सन, निलंबन, फोम या जेल, ठीक है, जेल है, ठीक है। तो यहाँ पे इसका उत्तर अगर देखा जाए तो आपने वो पेंट का नाम सुना होगा ना, जैसे ट्रैक्टर इमल्सन या एशियन पेंट का इमल्सन, ऐसे अलग-अलग इमल्सन वर्ड आता है। तो क्या होता है, जैसे पानी का गिलास लो, उसमें आप नमक या शक्कर डाल दो तो पूरा सॉल्युबल हो जाता है, घुल जाता है कि नहीं। लेकिन जब वहाँ पे वर्ड यूज़ किया जाए, एक है कोलाइडी वर्ड, कोलाइडी वर्ड में ये होता है कि दो चीज़ें मान लो ए और बी दोनों को मिलाते हो तो वो घुलता नहीं है, लेकिन ऐसा लगता है कि घुल ही गया है, है ना। तो यहाँ पे उसी का ही एक रूप है पायस, है ना, पायस यानी इमल्सन। तो पेंट में भी क्या है, बहुत सारे उसमें केमिकल वगैरह मिले हैं जिसमें कि सॉलिड, ठोस और द्रव आपस में क्या है, ऐसा लग रहा है कि वो घुल गया है और कलर आपको दिख रहा है, लेकिन वो क्या है, उसके मॉलिक्यूल्स यानी उसके अणुओं यानी उसका आकार बहुत छोटा, इतना छोटा है कि आपको लगता है वो घुल गया है, लेकिन वो घुला नहीं होता, ठीक है। तो उसे हम पायस कहते हैं। तो यहाँ पे दूध में भी ऐसा ही है, दूध में इसमें देखते हैं कि जो फैट है उसमें पानी है, वो आपस में इस प्रकार गुथा हुआ, आई मीन घुला हुआ टाइप का दिखता है, लेकिन वो घुला नहीं हुआ है। तो दूध क्या है यहाँ पे, दूध है इमल्सन, इमल्सन का उदाहरण है, ठीक है। बाकी कोलाइडी विलियन में पढ़ोगे तो सस्पेंशन, फोम अगर आता, फोम क्या है, फोम या झाग अगर कहेंगे तो ये क्या होता है आपके उसमें वायु है ना, यानी एयर का वहाँ पार्ट होता है वाटर के साथ, ठीक है। तो वो दोनों एक प्रकार का वहाँ पे भी क्या है, वो घुले नहीं होते, ठीक। तो यहाँ पे उत्तर क्या है, इमल्सन या पायस, ठीक है। नेचुरल इमल्सन का उदाहरण क्या है आपका, दूध या मिल्क। और अगर कहा जाएगा जो आर्टिफिशियल बनाया जाता है तो जितने पेंट वगैरह बनाए जाते हैं ना, तो वो इमल्सन है या पायस है, ठीक है। ये बात क्लियर हो गया आप सभी को। चलिए, रेडियो धर्मिता का यूनिट क्या है, आई थिंक ये पिछले सेशन में देख लिए थे, चलिए रिपीट हो गया है, कोई बात नहीं। तो क्या है, एंगस्ट्रॉन्ग वेवलेंथ के लिए यूज किया जाता है। कैंडेला क्या है आपके ज्योति तीव्रता लाइट इंटेंसिटी के लिए यूज किया जाता है। फर्मी जो है परमाणु आकार यूज करने के लिए किया जाता है। क्यूरी, तो क्यूरी देखो आपका जो है पिछली क्लास में आई थिंक मुझे याद आ रहा है कि हमने पढ़ा था कि रेडियो धार्मिता का जो है, जो आपका यूनिट है उसका नाम है बैकरल, है ना। ये एक si यूनिट है, है ना। si यूनिट का मतलब ये है इंटरनेशनली जो है सबसे एक्सेप्टेबल, लेकिन फर्मी भी ले लिया जाता है, लेकिन ये si यूनिट नहीं है। तो फिलहाल इसका उत्तर आप डी भी कर सकते हो, ठीक है। क्लियर हो गया आप सभी को, क्यूरी si यूनिट नहीं है, याद रखिएगा। चिली सीरा, चिली साल्ट पीटर, है ना, चिली साल्ट पीटर किसका सामान्य नाम है? Potassium nitrate, sodium nitrate, sodium nitrite और पोटेशियम नाइट्राइट, है ना। Chile saltpetre, Chile word basically Chile countries को लेकर है। चिली में यहाँ पे चिली देश जो है ना वहाँ पे ये पाया जाता है, है ना। एक यौगिक का नाम है that is a sodium nitrate, N A N O three, ठीक है। सोडियम नाइट्रेट ऑप्शन में है, यस सोडियम नाइट्रेट, ये B is the right answer. ये सोडियम नाइट्रेट को कहा जाता है चिली साल्ट पीटर, क्योंकि चिली में बहुत ज़्यादा ये मिलता है। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया है ना, magnesium chloride, magnesium carbonate, magnesium hydroxide या मैग्नीशियम सल्फेट। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड इसका राइट आंसर है, आप सीधा सीधा याद रखिएगा। मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड को कहा जाता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, ठीक है, M O M. Next, Epsom लवण किसका यौगिक है? बहुत कंफ्यूजिंग होता है ये। एप्सम और जिप्सम, ये दो नाम पहले देखिए। इसका उत्तर क्या है? तो इसका उत्तर अगर एप्सम जिप्सम में देखेंगे तो एप्सम पूछा है, ठीक है, तो मैं एप्सम का ई लिख सकता हूँ, लिख सकता हूँ। तो हम याद रखना है एम, एम ई से याद रख लेना। और जिप्सम में हम देखते हैं ये है आपका कैल्शियम का सी ए, और यहाँ पे जिप्सम के लिए आ रहा है क्या है आपका, ये जो आ जाएगा दैट इज जी ठीक है, तो इस प्रकार आप देखेंगे एप्सम लवण जो है, एप्सम लवण क्या है, एम का मतलब मैग्नीशियम है, तो यहाँ पे दिया है क्या, magnesium, this is the right answer. अगर जिप्सम लवण कह दिया जाए तो जिप्सम लवण के लिए का जी, तो यहाँ पे कैल्शियम होता तो जिप्सम लवण कह देते, ठीक है, जिप्सम होता तो कैल्शियम, एप्सम है तो मैग्नीशियम, ठीक, ये बात ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी की परपटी, पपड़ी लिखा है, परपटी में सबसे ज्यादा पाए जाने वाला मेटल कौन सा है? धातु एलिमेंट नहीं पूछा है, मेटल पूछा है। Which of the is the most commonly found metal in earth crust. तो यहाँ पे भी मतलब देखो, अगर हम तत्व को लेते हैं तो भी एल्यूमिनियम लेते हैं, सबसे ज़्यादा पाया जाता है। दूसरा क्या आयरन लिया जाता है, तीसरा क्या लिया जाता है, दैट इज कैल्शियम लिया जाता है। तो आपको पता है एल्यूमिनियम भी क्या है, एक प्रकार का धातु ही है, तो घूमने का बिल्कुल नहीं है। तो यहाँ पे वही लिख लेना आंसर सेम टू सेम क्या है, एल्यूमिनियम हो जाएगा। क्लियर हो गया। चलिए ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि जल शोधन के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है। ठीक है, वाटर प्यूरिफिकेशन के लिए हम पोटास वगैरह डालते हैं, पोटास एलम, पोटास एलम फिटकरी, yes this is the right answer. ठीक है, पोटास एलम फिटकरी का सूत्र जानते हैं, है ना, K two S O four into L two S O four into twenty four S two, फिलहाल उसे लिखने की जरूरत नहीं है, है ना। सिरका तो ये क्या है, एक प्रकार का एसिटिक एसिड है, बेकिंग सोडा आपका एक प्रकार का बेस है, खाने का सोडा है सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट या सोडियम बाइकार्बोनेट। टार्टेरिक एसिड तो ये एक प्रकार क्या है, ये इमली वगैरह में पाया जाता है। तो पोटास एलम या इसे फिटकरी भी कहते हैं, है ना, कहाँ पे डाला जाता है, जैसे पहले डाला जाता था कुएं वगैरह के पानी जब यूज़ करते थे, है ना, या फिर हम देखते हैं यहाँ पे वाटर प्योरीफिकेशन भी करते हैं तो इसे यूज़ किया जाता है। चलिए last question of today session, टूटी हड्डियों को जोड़ने के लिए इनमें से किसका प्रयोग किया जाता है, है ना, व्हाइट सीमेंट, व्हाइट लेड, नहीं ये दोनों गलत है, जिंक ऑक्साइड नहीं ये भी गलत है, पीओपी प्लास्टर ऑफ पेरिस, है ना, जो सीलिंग वगैरह में बनाने में यूज़ किया जाता है। ये क्या होता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस या पीओपी से कहते हैं। जब इसमें पानी का कंटेंट रहता है तो ये क्या होता है, आसानी से इसको अपने शेप में ढाल सकते हो। जैसे जैसे ये सूखने लगता है तो इतना हार्ड हो जाता है कि उसके तोड़ने की ज़रूरत पड़ेगी, है ना। तो यहाँ पे पीओपी जो होता है, जब जहाँ पे हड्डियों को जोड़ना होता है तो वहाँ पे चीज़ों को फिक्स करनी होती है। तो हड्डियों को जोड़ने के लिए का क्या यूज़ किया जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस यूज़ किया जाता है, ठीक है। तो इस प्रकार आज कुछ और प्रश्न हमने एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से देखा। हम मिलते हैं तीसरे और आखिरी सेशन में केमिस्ट्री के कुछ और महत्वपूर्ण प्रश्नों के साथ। तो आज के लिए मुझे विदा दीजिए। किसी प्रकार का कोई भी डाउट है तो आप ज़रूर पूछिएगा। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं। Thank you so much, have a nice day.